प्रतियेक मनुष्य अपने विश्वास से निर्मित होता है, जैसा वो विश्वास करता है वैसा ही वो बन जाता है। अगर आप अपना लक्ष पाने में नाकाम्याब होते हो तो अपनी रण्णी की बदलो लक्ष निर्मित होकर अपने करतव्य के रास्ते से हट जाना ना तो यह मेरा आखिरी जन्द है और ना यह तुम्हारा आखिरी जन्द है। आत्मा पुराने शरीर को वैसे ही छोड़ देती है। जैसे मनुष्य पुराने कप्डों को उपतार कर नए कपड़े धारं कर लेता है। आत्मा ना जन्द लेती है ना मरती है ना ही इसे जलाय सबी क्राणियों को समान व्रूंक से देखता हूं ना मुझे कुई कमेह Richmond करते वो मेरे भीतर रहते हैं और मैं उनके जीवन में आता हूं अच्छी किस्मत की लोग खोड़ा भी बुरा होने पर भगवान को कोशते हैं और बुरी किस्मत की लोग खोड़ा भी अच्छा होने पर भगवान का स्मरल और धन्यवाद करते हैं हर किसी के अंदर अपनी ताकत और अपनी कमजोरी होती है, मचली जंगल में नहीं दोड सकती और शेर पानी में राजा नहीं बन सकता, इसलिए एहनियत सभी को देनी चाहिए, भरोसा अगर खुद पर रखो तो ताकत बन जाती है और दूसरों पर रखो तो कमजोरी बन जाती है, आप कब सही थे इसे कोई जुन बनना पढ़ता है, रोच अपना ही सारती बनकर जीवन की महाभारत को लड़ना पढ़ता है, हद से ज्यादा सीधा साधा होना भी ठीक नहीं है, क्योंकि जंगल में सबसे पहले सीधे पेड़ को काटा जाता है और देने को छोड़ दिया जाता है, श्री प्रिश्न कह कि जन्म लेने वाले के लिए मृत्य उपनी ही निश्चित है, जितना की मृत्य होने वाले के लिए जन्म लेना, इसलिए जो अपरिहार्य है उस पर शोप मत करो, प्रोच से व्रम पैदा होता है, व्रम से बुर्दी व्यक्र होती है, जब बुर्दी व्यक्र होती है, तब प्रतिश्टा वन्ष और वैभव तीनों ही चले जाते हैं विश्वास नावोगतों रूपकर नाश्ट हो जाता है तब व्यक्ति का पतन हो जाता है इनसान गलत कार्य करते समय दाएं बाएं आग एक पीछे चारों तरफ देखता है बस उपर देखना भूल जाता है तू करता वही है जो तू चाहता है होता वही है जो मैं चाहता हूं तू वही कर जो मैं चाहता हूं फिर होगा वही जो तू चाहता है अहनकार करने पर इनसान की प्रतिश्टा वन्ष और वैभव तीनों ही चले जाते हैं विश्वास नावोगतों रावन और कॉरव और कंस का अंग आपके मन पो अगर आप अपने वश में नहीं करेंगे तो वो आपके दुश्मन की तरह काम करना शुरू करदेगा अग्यानी ब्यक्ति स्वयम किलाब के लिए कारे करते हैं जबकि बुद्निमान लोग विश्व के खल्याल के लिए कारे करते हैं जिन्दगी में दो लोगों का होना बहुत जरूरी है एक प्रिश्न जो नालने फिर भी चीत पक्की करदे, दूसरा कर्म जो भार सामने हो फिर भी सातना छोड़े बुरे कर्म करने नहीं पढ़ते हो जाते हैं और अच्छे कर्म होते नहीं करने पढ़ते हैं बहुत विनम्रता चाहिए रिष्टों को निभाने के लिए छलकपट से तो सिर्फ महा भारत रची जाती हैं इतिहास कहता है कि कल सुख था, बिज्ञान कहता है कि कल सुख होगा लेकिन धर्म कहता है कि अगर मन सच्छा और दिल अच्छा है तो हर रोज सुख होगा कर्म का फल प्रिप्ति को उसी तरह धूंद लेता है जैसे कोई बच्छडा सैक्डो गायों के बीच अपनी माँ को धूंद लेता है उपर वाले की न्याय की चक्की धीमी जरूर चलती है लेकिन याद रखना ये पिस्ती बहुत अच्छे से है अगर भर्मान तुम से ज़्यादा इंतजार करवा रहे है तो तैयार रहना वो उससे कहीं ज़्यादा देने वाले है जितना तुमने मान का है अच्छे लोगों की क्रिश्न परीक्षा बहुत देता है परंतु साथ नहीं छोगता और बुरे लोगों को कृष्ण बहुत कुछ देता है पर अंतु साथ नहीं देता जिन्दगी में कभी भी अपने किसी हुनर पर धामन मत करना क्योंकि पत्खर जब पानी में गिरता है तो अपने ही बज़न से दूप जाता है याद रखना अगर बुरे लोग सिर्फ समझाने से समझ जाते तो बासुरी बज़ाने बाला कभी महाभारत नहीं वोने देता अगर आप काम्याब होना चाहते हो तो पहले अपनी कमसुरी दून दो फिर उसको अपनी ताकत में बदल आप ऐसे नहीं बोल सकते हैं कि आपके पास समय नहीं है क्योंकि एक काम्याब इंसान के पास भी उतना ही समय होता है जितना आपके पास जो इंसान धार के दर से कभी आगे नहीं बढ़ता है वह इंसान जीवन में कभी काम्याब नहीं हो सकता है अगर आप वोई करते हैं जो हमेशा से करते आया है तो आपको वोई मिलेगा जो हमेशा से मिलता आया है बीते हुए कल को भूल जाना ही बेहतर होता है क्योंकि बीते हुए कल में कोई भी इंसान सफल नहीं हो सकता है जिस इंसान में अपनी इच्छाओं पर काबू पा लिया उस इंसान में जीवन के दुखों पर काबू पा लिया लगातार हो रही असफ़ताओं से निराश नहीं होना चाहिए क्योंकि कभी कभी गुच्छे की आखिरी चावी भी ताला खोल देती है आपका समय सीमित है इसलिए इसे किसी और की जिन्दगी जीकर व्यर्थ मत कर ले जीवन में एक लक्ष ऐसा होना चाहिए जो हर दिन सुबह विस्तर से जल्दी उठने पर मजबूर कर दे जिन्दगी में वही लोग सफल होते हैं जो अपमान का बदला लेने की जगह अपने अंदर बदलाव लाते हैं सुबह होने तक फूलों को भी पता नहीं होता है कि मंदिर जाना है या कब उपर ऐसे ही जिन्दगी जैसी भी है इसे हंस खेल कर जीओ काबिलियत इतनी बढ़ाओ कि तुम्हें हराने के लिए कोशिश नहीं साजिश करनी पड़े जब आपका नसीब साथ नहीं दे रहा हो तो समझ लेना आपकी मिहनत साथ देगी ठोकर ही सबसे बड़ा गुरूँगे खाते जाओगे और सीखते जाओगे जो व्यक्ति अपनी गल्तियों के लिए अपने आप से लगता है उसको कोई नहीं हरा सकता है जो कभी नहीं बदल सकता उसे सहना सीखे अगर आप उससे के एक छण में धहरे रखते हैं तो आप रैक के सौ दिनों से बच सकते हैं कुछ बनाना है तो समुंग बनो लोगों के पसीने चितने चाहिए तुम्हारी शक्सियत नापके नापके हमेशा अपनी आदतें विन जैसी रखो क्योंकि सफलता गुलाम होती है आपकी आदतों की समय के पास इतना टाइम नहीं है कि वो आपको दुबारा समय दे सके ये दुनिया ये नहीं देखती कि तुम पहले क्या थे बलकि ये देखती है कि अभी तुम क्या हो जिस व्यक्ति के अंदर सनक नहीं होती वो कभी महान नहीं बन सकता हमारा कार्य केवल कर्म करना है, कर्म ही हमारा कर्दब्य है, फल देने वाला स्वामी को इश्वर है लाइख में कठिनाय आयतों अदास मत होना, बस ये याद रखना कि मुश्किल दोल अच्छे एक्ट को ही दिये जाते है आगे बढ़ने वाला व्यक्ति कभी किसी को चोट नहीं पहुंचता है और दूसरों को चोट पहुंचाने वाला व्यक्ति कभी आगे नहीं बढ़ पाता है एक मिनट में जिन्दगी नहीं बदलती है लेकिन एक मिनट सोचकर लिया हुआ फैसला पूरी जिन्दगी बदल देता है उठो जागो और तथक मत रुखो जब तक आपको अपने लक्षे की प्राप्थी ना हो जाए अपने राज किसी दूसरे की सामने तब तक प्रकट मत करो जब तक तुम्हारा लक्षे पुरा ना हो जाए खुद पर भरोसा करोगे तो यह आपकी ताकत बन जाएगा लेकिन दूसरों पर भरोसा करोगे तो यह आपकी कमजुमी बन जाएगा अपनी मंजिल तक जाने के रास्ते मुश्किल जरूर हो सकते हैं लेकिन नामुन के नहीं हो सकते हैं अगर आपने अपना लक्षे चुन लिया है तो उस पर मेहनत और लगन के साथ स्थिर्टा से काम करो जल्दी सब कुछ बदल जाएगा आने वाले अच्छे दिनों के लिए आज बुरे दिनों से लगना ही पड़ता है आप लोग फिर से कोशिश करने से मत धबराना क्योंकि दुबारा की गई शुरुआत शुरूने से नहीं अनुभाव से होगे जब जिन्दगी तुम्हें कोई नया मौका दे तो पुरानी गल्तियों को दोहराने की कोशिश मत करना एक इच्छा से कुछ नहीं बदलता एक निवड़ाय से फोड़ा कुछ बदलता है परन्तु एक निश्चे सब कुछ बदल देता है समस्याय तो सभी के जीवन में आती है लेकिन कोई बिखर जाता है तो कोई निखर जाता है खुश नसीब वो नहीं है जिसका लग अच्छा है बल्कि खुश नसीब वो है जो अपने लग से खुश है जीवन में सफलता पाने का एक रहसे यह है कि आने वाले अफसर के लिए तयार रहना हर नई शुरुआत फोला दराती है पर याद रखो सफलता मुश्किलों के पार ही नजरा की है माफ करना और शांत रहना सीखो आप ऐसी ताकत बन जाओगे कि पहार भी रास्ता देगे केवल सफल व्यक्ति बनने का ही प्रयास न करे बलकि मुलेवान व्यक्ति बनने का भी प्रयास करना चाहिए सफलता ऐसे सपने देखने से मिलती है जो आपके डर से बड़े होते हैं पागलपन और प्रतिभा के बीच की धूरी सक्सेश से ही मापी जाती है इस दुनिया में दो तरह के लोग है एक जो काम करना चाहते हैं और दूसरे जो गलतिया नहीं करना चाहते हैं आप अपने विचार बदल कर अपनी दुनिया बदल सकते हैं positive सोच हर problem का समाधान है और negative सोच हर समाधान की problem है मनजल से ज़रा कह दो अभी पहुचा नहीं हुँ में, मुश्किल जरूर है मगर ठहरा नहीं हुँ में अगर जीवन में काम्या भी पाना है तो मेहनत पर यकिन करो क्योंकि किस्मत की आजमाईश तो जुवे में होती है किसी भी काम को करने की कोशिश नहीं करते हैं तब तक हमें वो काम ना मुंकिन ही लगता है अपना एक लक्षे बनाओ और उस लक्षे के पीछे पर जाओ फिर देखना सफलता आपके अवश्य ही कदम चुबेगी लाइफ में अगर आगे बढ़ना है तो बहरे हो जाओ क्योंकि अधिकतर लोगों की बाते मनोबल गिराने वाली होती है अगर लाइफ में काम्याब होना चाहते हो तो बोलने से ज़्यादा सुनने की आदत दाओ जीवन में हमेशा इंतजार ही नहीं करना चाहिए क्योंकि सही वक्त कभी आता नहीं है उसे लेना पड़ता है जो व्यक्ति हारने के दर से आगे नहीं पड़ता है वह अपने जीवन में कभी सफल नहीं हो सकता है शिक्षा सबसे अच्छा फ्रेंड होता है, एक शिक्षित व्यक्ति हर जगा सम्मान पाता है, शिक्षा सौंदर्य और यौवन को परास्त कर देती है जहां तक रास्ता दिख रहा है वहां तक जाए, क्योंकि आगे का रास्ता वहां पहुँचने के बाद दिखाए है